फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ntpc typing test का जो आपका ADMIT CARD है वो पब्लिश किया जा चुका है। अगर अभी तक आपने नहीं चेक किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक है, आप वहाँ से अपना ADMIT CARD जो है निकाल सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्किल टेस्ट जो आपका है, ये typing test का, इसकी इंस्ट्रक्शन में क्या-क्या लिखा हुआ है, आपको क्या-क्या लेके जाना है, और जो सबसे मेन चीज़ है फुल मिस्टेक और Half Mistake जो है वो किस तरीके से काउंट होगी। इस वीडियो में आप अच्छे से समझ लीजिए कि अगर आप कोई वर्ड लिखते हैं, जैसे कि आप वॉच लिखते हैं और आपका टी की जगह मान लो एच या फिर वाई दब जाता है और सी एच दबता है फिर उसके बाद, तो ये आपकी Half Mistakes है या फुल मिस्टेक्स है, इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो typing test देने जाने से पहले आप ये वीडियो ज़रूर देखें और इसको समझ लीजिएगा कि आपकी कौन सी Half Mistakes है और कौन सी आपकी फुल मिस्टेक्स है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। ये आप देख सकते हैं, ये मेरे पास एक कैंडिडेट का ADMIT CARD है, उसके अंदर लिखा हुआ है instruction of instruction to the candidate on typing test e call letter, please read carefully and comply with the all instructions. पहले पॉइंट में लिखा हुआ है candidate needs to make his and her own travel, यानी कि आपको अपने पैसे से जाना होगा वहाँ पर कोविड वगैरह के लिए, जो भी चीज़ है आपको अपना मास्क वगैरह सैनिटाइजर वगैरह लेके जानी होगी। ये पहले पॉइंट में लिखा हुआ है। दूसरे में लिखा है हुआ है change of date shift centre of examination is, यानी कि आपका जो डेट है एग्ज़ाम का, सेंटर है, वेन्यू जो है आपका, ये चेंज नहीं किया जाएगा। तीसरे पॉइंट में आप लिखा हुआ है इसके अंदर कि आपका जो this is typing skill test e call letter is valid only for the test date, shift and time and specified theorem, यानी कि जिस ADMIT CARD पे जो आपका टाइम लिखा हुआ है, शिफ्ट लिखी हुई है, जगह लिखी हुई है, ये उसी दिन के लिए उसी शिफ्ट के लिए वैलिड है। अगर आप आगे पीछे जाते हैं तो आपको काउंट नहीं किया जाएगा, आपका कैंडिडेचर जो है रद्द कर दिया जाएगा। फोर्थ पॉइंट में क्या है, please affix passport size coloured photograph in the space provide on the RRB portion of the typing skill test, यानी कि ADMIT CARD पर जो आपका फोटो के लिए लगा हुआ है, स्पेस बना हुआ है, वहाँ आपको फोटो चिपकानी है। फिफ्थ पॉइंट के अंदर क्या है, candidate are advise to locate their test centre and its accessibility at least a day before the test so that they can reach the centre on time on the day of the test. ये लिखा हुआ है कि आप टाइम पे पहुंच जाना एग्ज़ाम पर, कभी लेट हो जाएं, ये है वो है।
तो इसने सारी चीज़ बता दी है, ये हमारे किसी काम की नहीं है, वो तो आपको जब, जब आप typing test देने जाएंगे तो टाइम से पहले ही पहुंचेंगे। सिक्स पॉइंट में क्या लिखा है, no candidate will be allowed inside in the test centre after gate close. Gate close के बाद भाई कोई भी बच्चे को अंदर नहीं लिया जाएगा, पहले ही आप टाइम से पहुंचेगा पहले ही। और इसके अंदर भी जैसा आपका सेम सी बी टी 2 के अंदर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन हुआ था आधार बेस, वैसे ही इसके अंदर भी किया जाएगा। ये इसमें बाकी के अंदर पीडब्ल्यूडी आप लाइसेंस वगैरह लेके जा सकते हैं, क्या लेके जा सकते हैं वो सब बताया गया है फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में। और ये आपकी शिफ्ट है, जो पहली शिफ्ट है साढ़े आठ से दस, दूसरी ग्यारह से साढ़े बारह, तीसरी डेढ़ से तीन और चौथी जो आपकी चार से साढ़े चार। ये आपके लिए बताया गया है। TYPING TEST के बारे में आप सभी लोग जानते ही हैं कि कितनी स्पीड आपको चाहिए। हिंदी में आपको पच्चीस चाहिए, इंग्लिश में तीस चाहिए। टेन मिनट का यानी कि दस मिनट का आपका टेस्ट होगा। हिंदी में आपका जो फ़ॉन्ट होगा वो कृतिदेव और मंगल फ़ॉन्ट होगा। वहीं इन्होंने पीडब्ल्यूडी के लिए भी बताया है कि उनको कितना टाइम वगैरह दिया जाना है। Rough sheet will be provided during the exam, यानी कि इसके अंदर आपको नो रफ शीट, कोई रफ शीट मिलेगी क्या, क्योंकि इसमें रफ का कोई काम ही नहीं है आपका। TYPING के लिए e call letter is a provisional at subjected to condition that the candidate are the academic, यानी कि आपको जो है पीडब्ल्यूडी वाले जो हैं एक्सेट जो हैं ये अपना सर्टिफिकेट कैटेगरी का लेके जाना होगा, क्वालिफाइड कैंडिडेट जो है एकेडमिक वाले। बैंड, बैंड क्या रहेगा इसमें, यानी कि आप क्या नहीं ले जा सकते हैं भाई। Medical, only medical certificate, e call letter and photo ID card is original be allowed inside the test hall. Banned electronic gadgets वगैरह, फ़ोन वगैरह, ये सब तो आपको पता ही है। जो मेन चीज़ है आपकी वो यहाँ से स्टार्ट होती है कि आपका जो TYPING से रिलेटेड है वो किस तरीके का बताया जा रहा है। ये आप सभी को बताया कि पाँच परसेंट एरर आपका माफ़ किया जाएगा, फुल मिस्टेक होती है, Half Mistake होती है, लेकिन ये किस तरीके से रेलवे काउंट करेगा, ये एक बहुत ही Half Mistake, Full Mistakes, ये बहुत ही चुनौती बनी हुई है, कैंडिडेट को समझ नहीं आ रहा है कि इसमें करना क्या है। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये सब फार्मूला आपको सब पता है कि Half Mistakes को बाय टू कर देते हैं, फिर वो फुल मिस्टेक बन जाती है, और इस तरीके से ये फार्मूला आरआरबी का। लेकिन Full Mistakes किसे बोलते हैं ये आरआरबी ने फाइनली बता दिया है। Full Mistakes के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में, और Half Mistakes के बारे में भी आपकी कितनी TYPING है, कितने पे आप क्वालिफाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इस वीडियो में आपको सब चीज़ बताने वाला हूँ। आप अंत तक वीडियो में बने रहिए। फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखा है, for every substitution of word figure by a wrong one. अगर आप किसी वर्ड को सब्सटीट्यूट कर देते हैं किसी अन्य वर्ड से, जैसे ए दबाना था और आपका एस दब गया, तो वो आपकी भाई फुल एरर है। कैसे? अगर वही मैंने बताया वॉच की जगह आपका टी की जगह वाई दब गया और सी दब गया, तो ये आपका फुल एरर में गिना जाएगा।
दूसरे में क्या बोल रहा है, for every addition of word, यानी कि अगर आप किसी वर्ड का एडिशन कर देते हैं, यानी कि जैसे आपको लिखना था वॉच और यहाँ वाई की जगह आपका टी भी दब गया सी एच, तो ये भी आपका फुल एरर गिना जाएगा। तीसरे पॉइंट में आपको क्या कहता है, for every spelling error committed by way of repetition and addition on trans transposition omission and substitution letters on the word of spelling. आप ये देख सकते हैं स्पेलिंग की वर्ड को कैसे भी आप लिखते हैं, स्पेलिंग स्पेलिंग, अगर आपने एक वर्ड ज़्यादा लिखा, कम लिखा, आगे पीछे कर दिया, तो ये सब आपकी भाई फुल मिस्टेक काउंट होंगी। ओमिशंस के अंदर आप देख सकते हैं कि ओमिशन जो है आपके जो कोमा वगैरह लगते हैं वो भी आपके जो हैं ओमिशंस जो हैं इसके अंदर सच ओमिशन जो मिस्टेक्स हैं आपकी वो फुल मिस्टेक्स काउंट होंगी। इसके अंदर क्या है, in case of group of words, यानी कि अगर आप लाइन ही गलत लिख देते हैं या पैरा आपका छूट जाता है तो वो सब आपकी फुल मिस्टेक्स काउंट होंगी। लाइन का मतलब यह है जैसे आपने ये एक लाइन लिखी हुई है और ये आप पूरी ही छूट गई, मान लीजिए यह गलत टाइप हो गई, तो ये आपका एक मिस्टेक मानी जाएगी। इसमें कहीं ना कहीं कैंडिडेट को थोड़ा सा फ़ायदा मिलेगा जिनकी लाइन छूटेगी। वैसे तो मैं आशा करता हूँ कि आपकी लाइन ना छूटे वहाँ पर। हाफ मिस्टेक्स के अंदर अगर हम देखते हैं तो आप ये देख सकते हैं स्पेसिंग एरर, यानी कि आपने स्पेस एक दबा दिया, दो दबा दिया, तीन दबा दिया, तो वो भाई आपकी हाफ मिस्टेक्स होगी। Punctuation error, where the punctuation mark in omitted और एडिड टू और सब्सटीट्यूट बाय अनदर, यानी कि आपका जो कोमा का चिन्ह था आपने फुल स्टॉप लगा दिया, फुल स्टॉप था तो आपने कोमा लगा दिया, वो आपका भाई हाफ मिस्टेक्स गिना जाएगा। Paragraph error, where the space left before starting paragraph और between paragraph is not uniform, half mistakes will be deducted for each wrong paragraph. यानी कि आपने अगर पैराग्राफ को चेंज किया है, उसमें अगर आपने कोई गड़बड़ की है तो वो आपकी हाफ मिस्टेक्स होगी। कैपिटल की जगह आपने स्मॉल कर दिया, स्मॉल की जगह आपने कैपिटल लिख दिया, तो वो भी आपकी हाफ मिस्टेक्स कही जाएगी। ट्रांसपोजिशन एरर जो है आपका, जैसे कि ये लिखा हुआ है, इन्होंने एग्जाम्पल दिया, I hope लिखना है आपको और आपने लिख दिया होप I, दोनों वर्ड ठीक लिखे हैं लेकिन आगे पीछे लिख दिए, तो आपका ये भी एक हाफ मिस्टेक्स जो है काउंट की जाएगी इसके अंदर। सिलेबी सिलेबिफिकेशन एरर जो है आपका, जैसे कि it is necessary to take precaution, जैसे आपने यहाँ पे प्रिकॉशंस लिखना था और उसके बीच में आपका ये एक योजक चिन्ह आना है, तो आपको यहाँ पे ये डालना होगा। अगर आपने ये नहीं डाला तो ये आपका हाफ मिस्टेक्स काउंट होगा भाई।
फॉल्टी ऑपरेशन, फॉल्टी ऑपरेशन का क्या मतलब है अब देख लेते हैं। इन्होंने जैसे कि लिखा हुआ है इट वुड बी नेसेसरी, और नेसेसरी आप लिख रहे थे आधे में एस दबाने के बाद आपका एंटर दब गया और ये अगली लाइन में लिखा गया, तो भी आपका HALF Mistakes काउंट होगा। ओमिशंस की अगर मैं बात करता हूँ तो जैसे कि of a letter in word cause causing blank space in place of letter, यानी कि अगर आपने किसी लेटर की जगह ओमिशन जो ऊपर लिखा था, ओमिशन का मतलब है किसी लेटर की जगह जैसे एच लिखना और यहाँ पे स्पेस, आपने स्पेस दबा दिया, हैव लिखना था और यहाँ पे ए ए वी ई ये आपने सही लिखा, बाकी एच की जगह आपने स्पेस लगा दिया, तो ये भी आपका HALF Mistakes में काउंट होगा। बाकी और इसके अंदर कुछ नहीं है, बाकी मैं सब आपको इसमें डिटेल में बता देता हूँ, एक बार ओवरव्यू आपको दे देता हूँ क्या HALF Mistakes हैं क्या Full Mistakes हैं। अगर आप कोई बीच में स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं, जैसे कि आपने लिखा है यहाँ पे स्पेस और स्पेस में आपकी ई की जगह भाई यहाँ पे आपको दब जाता है डब्लू, ये आपका Full Mistakes होगा। और यहाँ पे अगर कोमा था लेकिन आपने डॉट लगा दिया तो ये आपका HALF Mistake होगा। जनरली ये है कि आप अपने वर्ड को कंप्लीट ही लिखें, बीच में ना छोड़ें। जैसे कि बहुत से कैंडिडेट होते हैं एसपी लिखा और यहाँ पे अगर उनका एक ही जगह एस दब गया तो वो स्पेस मार के अगले पे चले जाते हैं। ऐसा मत कीजिएगा, यहाँ पर वर्ड लिखिएगा पूरा, वरना आपके स्ट्रोक जो हैं और कम हो जाएंगे। अब मैं बात करता हूँ कि कितने स्पीड वालों की जो है typing test जो है पास हो सकता है। अगर किसी कैंडिडेट की 40 वर्ड पर मिनट स्पीड है या फिर उससे ज़्यादा है तो वो कैंडिडेट इस टेस्ट को क्वालिफाई कर सकता है। लेकिन अगर किसी की 35 वर्ड पर मिनट है तो उसको थोड़ा सा चैलेंज हो सकता है, पास वो भी कर सकता है अगर उसकी एक्यूरेसी अच्छी है तो, क्योंकि उसको एक्यूरेसी अच्छी रखने का ये एक बेनिफिट मिलेगा कि जितने उसको 5% के अंदर वर्ड का रिलैक्सेशन मिलेगा उसके अंदर ही अगर उसके एरर भी आ जाएं तो वो पास कर जाएगा, लेकिन अगर एक एरर भी ज़्यादा हो गया तो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। इसलिए जिनकी जिनकी स्पीड जो है कम है वो अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान दें। 2 दिन बचे हैं, 3 दिन बचे हैं आपके पास। बहुत से कैंडिडेटों का दूर सेंटर पड़ा है तो उनके पास सिर्फ 2 दिन है।
तो आप इस तरीके से अगर TYPING कर रहे थे तो, क्योंकि अब तो कुछ हो नहीं सकता क्योंकि आपने प्रैक्टिस कर ली है, टाइम जितना भी मिला है वो सभी के लिए सेम था, तो इसलिए आप इस फॉर्मूले से अगर करते हैं, अपनी एक्यूरेसी मेंटेन रख पा रहे थे पहले, आज से पहले, तो आप टेस्ट को क्वालिफाई कर जाएंगे, कोई डाउट नहीं है इसके अंदर। लेकिन अगर आपकी एक्यूरेसी बयासी परसेंट, अट्ठासी परसेंट ऐसे आ रही है तो आप बिल्कुल भी मत सोचिए कि आप टेस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।